जिस NDA को अटल जी ने बनाया था, उस NDA के जितने महत्वपूर्ण दल थे वो आज के NDA में नहीं हैं। और उसके बजाय अड़तीस ऐसे दलों को इसमें जोड़ा गया है जिसमें बहुत सारे दलों का नाम न आपने सुना होगा, न हमने सुना है और शायद गूगल करने पर भी नहीं मिलेगा। बेंगलुरु में मीटिंग, जहाँ तक दिल्ली वाली मीटिंग सत्ता में बने रहने के लिए थी, बेंगलुरु की मीटिंग में हर लोगों ने बलिदान की भाषा में बात की।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। अब देश में INDIA वर्सेस NDA की लड़ाई शुरू हो चुकी है। देखिए, महागठबंधन का जो एक नया स्वरूप दिख रहा है, महागठबंधन की जो ताकत दिख रही है, तमाम जितने गैर भाजपाई दलों के नेता हैं वो एक साथ जुटे। बेंगलुरु में, पटना में भी बैठक हुई तेईस जून को, उसके बाद बेंगलुरु में बैठक हुई और विपक्षी नेताओं ने साथ मिलकर लड़ाई लड़ने की अब मन जब बना ली है, युद्ध का ऐलान भी हो चुका है। दूसरी ओर NDA के भी नेताओं की बैठक हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खूब हुंकार भरी है। हमारे साथ Karunasagar जी मौजूद हैं, आरजेडी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, IPS अफसर रहे हैं और सुपर कॉप के नाम से काफ़ी प्रचलित रहे हैं। Karunasagar जी, आपकी ओर से महागठबंधन तैयार है, ठीक है, हम देख रहे हैं आरजेडी भी उसमें शामिल है, लेकिन सामने NDA भी है। अड़तीस पार्टियां थी उसमें। उस दिन जब हम देख रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में, अमित शाह के नेतृत्व में दिल्ली में बैठक हुई, तो NDA को इतना भी कमज़ोर मत मानिए।
आलोक जी, अट्ठारह तारीख को दो मीटिंग हुई, एक दिल्ली में मीटिंग हुई और दूसरी बेंगलुरु में मीटिंग हुई।
पहले बेंगलुरु में हो गई, तभी दिल्ली में हो गई,
आपने जी, आपने दोनों मीटिंग की बात की। मैं ज़रा दिल्ली की मीटिंग से शुरू करता हूँ।
क्योंकि आप दिल्ली में पोस्टेड रहे हैं तो पहले दिल्ली से ही शुरू करेंगे।
और
पहले दिल्ली में।
वैसी बात नहीं है, वो बड़ा अलायंस बताया जा रहा है, अड़तीस पार्टियों का अलायंस बताया जा रहा है।
हाँ। हम्म।
तो देखिए, जो दिल्ली में मीटिंग हुई उसमें मुझे तीन विडंबनाएं दिखीं।
हम्म।
पहली बात ये कही गई कि ये NDA का 25 साल हो गया है और वो मनाया जा रहा है। आलोक जी, पिछले 9 साल में इस देश ने NDA का नाम नहीं सुना था।
NDA ने चुनाव लड़ा तो है, उन्नीस में लड़ा है, चौदह में लड़ा है।
लड़ाई बीजेपी ने लड़ी थी और 9 साल में सिर्फ बीजेपी की बात हुई थी। जिस NDA को अटल जी ने बनाया था, उस NDA के जितने महत्वपूर्ण दल थे वो आज के NDA में नहीं हैं और उसके बजाय अड़तीस ऐसे दलों को इसमें जोड़ा गया है जिसमें बहुत सारे दलों का नाम न आपने सुना होगा, न हमने सुना है और शायद गूगल करने पर भी नहीं मिलेगा। तो ये क्या मजबूरी है कि कल तक एक अकेला सब पर भारी, पार्टी सिर्फ बीजेपी और सोच अहम ब्रह्मास्मि की। ये पहली विडंबना मुझे दिखती है।
नहीं तो पहले महागठबंधन भी नहीं था, अब आप लोग को भी महागठबंधन बनाने की जरूरत पड़ गई है।
मैं आता हूँ, उस पर आता हूँ।
हम्म।
दूसरी विडंबना, आपने 18 की मीटिंग के एक दिन पहले एक फोटो देखा होगा, नड्डा जी बिहार के एक क्षेत्रीय दल के एक नेता को अपनी पार्टी में शामिल कर रहे हैं, NDA में शामिल कर रहे हैं और वेलकम होम कह रहे हैं।
हम्म। नहीं, चिराग पासवान क्या बात कर रहे हैं?
जी।
हम्म।
और यही नड्डा जी इसी बिहार की भूमि में आकर उन्होंने क्या कहा था कि बीजेपी इस देश के सारे क्षेत्रीय दलों को समाप्त कर देगी, इस देश की राजनीति के लिए क्षेत्रीय दल खतरनाक हैं। तो आज क्या हुआ जो नड्डा जी का हृदय परिवर्तन हो गया कि आज सारे क्षेत्रीय दल को जोड़ा जा रहा है, क्योंकि ये जो NDA है अड़तीस पार्टियों का, इसमें बीजेपी के अलावा सारे क्षेत्रीय दल हैं। ये दूसरी विडंबना मुझे दिखी। और तीसरी बड़ी इंटरेस्टिंग है, और वो है उस मीटिंग के वेन्यू को लेके। NDA की मीटिंग कहाँ हुई? होटल अशोक में, दिल्ली में। ये वही होटल अशोक है जो 1956 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रधानमंत्री होते हुए बनाया था यूनेस्को कॉन्फ्रेंस के लिए। और इस होटल को प्रधानमंत्री पंडित जी के अनेक विरा, विरासतों में गिना जाता है। और ये वही बीजेपी है जिसको कि नेहरू जी की सभी विरासत से, सभी लेगेसी से नफरत है। तो ये तीन विडंबनाएं इस मीटिंग में दिखी और ये मीटिंग सिर्फ सत्ता के लिए थी, लेकिन अगर इसे मजबूरी जिसमें NDA बनानी पड़ रही है, ये जो NDA की कवायद हुई है, तो ये साफ पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी को 2024 के दीवार पर क्या लिखी है वो दिखने लगी है।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी को क्या लिखी हुई है दीवार पर वो दिखने लगी है। आप लोग साथ आ गए हैं, महागठबंधन पर जाते हैं, महागठबंधन के लोग साथ बैठ गए हैं, बैठ गए इसका मतलब ये थोड़ी है कि सब एक हो गए हैं। उद्धव ठाकरे ने भी कहा कि हमारी सोच एक नहीं है, लेकिन हाँ अभी ज़रूरत है देश को, हम सब एक हो रहे हैं। तो एक हो रहे हैं, बस मजबूरी बस लगता है एक हो रहे हैं।
आ, नहीं, आ, बहुत अच्छा सवाल आपने किया। बेंगलुरु में मीटिंग, जहाँ तक दिल्ली वाली मीटिंग सत्ता में बने रहने के लिए थी, बेंगलुरु की मीटिंग में हर लोगों ने बलिदान की भाषा में बात की, सैक्रिफाइस की बात की। जो सबसे बड़ी पार्टी विपक्ष की कांग्रेस है, उसके जो अध्यक्ष हैं खड़गे साहब, उन्होंने क्या कहा, कांग्रेस प्रधानमंत्री पद की दावेदार नहीं है। सभी लोगों ने बोला कि हम अपने अपने राज्यों में बलिदान करने को तैयार हैं। तो ये जो बलिदान की भाषा है ना, ये किस बलिदान की है? ये सत्ता के लिए बलिदान नहीं है, ये व्यवस्था परिवर्तन के लिए बलिदान है। क्योंकि ये जो संविधान जो बना था हमारा, जिसमें महात्मा गांधी का सपना था, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बुद्धि थी, वो संविधान आम आदमी के लिए बना था। इस देश के विकास के अंतिम पायदान पर जो आदमी है उसके लिए बना था। और पिछले नौ साल में जो सरकार रही है, वो सरकार ने आम आदमी को भुलाकर खास आदमी को के लिए काम किया है। तो ये जो कुर्बानी की बात बेंगलुरु में हुई है, वो इस बात के लिए हुई है कि आम आदमी जो इस देश का है, जो कि जिसको कि देश के संसाधन पर पहला अधिकार होना चाहिए, देश की संस्थाओं में जिसकी भागीदारी होनी चाहिए, उसको उसके उचित स्थान पर स्थापित करने के लिए ये गठबंधन बना है।
मतलब आपको लगता है कि महागठबंधन जो है वो NDA से टकरा सकता है, NDA को हरा सकता है? हराने की जो बात हो रही है।
देखिए, ये जो ये जो INDIA बनी है, ये भारत के लिए काम करने के लिए बनी है।
नहीं, अच्छा, INDIA नाम पर भी कई लोगों को अब आपत्ति होने लगी है, पीआईएल दायर होने लगे हैं।
और भारत,
आपको लगता है कि INDIA नाम सही है, हो सकता है गठबंधन का?
देखिए, INDIA एक INDIA एक एक्रोनिम है और बहुत सारे हैं।
अब कानूनी नज़र से देखें तो हम्म।
अगर भारतीय जनता पार्टी हो सकती है जिसमें भारत है, तो एक गठबंधन का नाम INDIA क्यों नहीं हो सकता है? कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ INDIA है, तो इस ये इसमें कोई कानूनी अड़चन तो बिल्कुल ही नहीं है।
देखिए, तो कानूनी अड़चन कहीं नहीं है। तुलना अगर की जाए NDA की बैठक की और महागठबंधन की बैठक की, तो उसमें क्या फ़र्क है, कितना फ़र्क है, ये Karunasagar जी जो कि राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं आरजेडी के, उन्होंने बताया है। और कैसे आने वाले समय में NDA के लिए मुसीबतें खड़ी होंगी, इसकी भी आशंका जाहिर की है। आपने सुना है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।